मुझे आप सब लोग और यह से होंगे आप तमाम लोगों को डी काम पार्टू निस तरीके से आप लोगों को मलूम है कि मजुदा सिट्वेशन की वज़ासे अधार को बंद कर दिया गया है इस वज़ासे आपकी क्लासिज ऑनलाइन होंगी और आप लोगों के लिए यह सहूलत पैदा की गई है कि जूम मीटिंग्स में आप हम लोगों को अपने लेक्चर के शेडूल के मतबख जुआन कर सकते हैं लेकिन बहुत सारे एक तुल्बा की तरफ से यह खौईश की जा रही थी कि हमारे पास इंटरनेट जो है वो मनासिब नहीं है और हर वक्त रिकार्डिंग अबाद में अवेलेबल भी होगी तो जिस तरह की सब देख रहे हैं कि तुल्बा की बहुत कम ददाद यहां पे वेलेबल है लेकिन यूट्यूब चैनल के उपर लास लेक्चर जो अप्लोड गिया था तो उसके अंदर जो अप्रॉक्सिमेटली तीस से चा तो अमीद है कि आप लोग इसी तरीके से मेहनत करते रहेंगे तो अब हम चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ अपने टॉपिक की तरफ तो आज हमने जो बात करनी है वो यह है कि हमारे पास अगर हमारे पास एक माइक्रोसाफ अक्सेस के अंदर हमने एक टेबल त्यार करना है तो वो टेबल किस तरीके से त्यार किया जाएगा हम यह जानते हैं कि माइक्रोसाफ अक्सेस के अंदर टेबल त्यार करने हो तो हमारे पास तीन तरीक के कार है तो जब भी आपने टेबल त्यार करना है तो उसके लिए हासे हम क्या अगर सकते हैं Microsoft Access के नदर तें तरीका कार को किसमाल कर सकते हैं तो उसके अंदर जो पहला तरीकाकार वो विजेट के जरीए है दूसरा डीजैन यू को ज़री है और ढ़र कि ने तृसेरी की बात कि जा है तो आपके पहला तृरीका कार है वो विजट के ज़री है दूसरा तरीका premise डिजाइन वीव को जरीए और तीसरे की बात करें तो वो क्या है डाटा शीट वीव को जरीए यहां पर हम क्या कर सकते हैं इन तरीका कार को इस्तमाल करते हुए आप टेबल डिजाइन कर सकते हैं Microsoft Access के अंदर तो Microsoft Access के अंदर आप से पूचा जाए तो टेबल त्यार करने के हमारे पास कितने तरीके कार हैं किन किन तरीका कार के जरी टेबल त्यार किया जा सकता है तो हमारा जवाब क्या होगा तीन तरीका कार के जरी है पहला तरीका कार किया है हमरे पास है विजट के जरी ह दूसरा तरीका कार किया है design view के जरी है और तीसरा तरीका कार किया है हमारे पास data sheet view के जरी है तो आई ये दोबारा हम उन तरीका कार के वज़ाद करते हैं और उसके बारे में देखते हैं कि हम किस तरीके से एक विजट के जरीए हम एक जो है टेबल बनाना है तो किस तरीके से बनाया जा सकता है तो विजट जो होता है वो हम कहते हैं कि मरलावार तरीका कार है स्टेप बाइ स्टेप तरीका कार है तो हमरे पास मरलावार तरीका कार है तो इसके जरीए हम कर सकते हैं कर सकते हैं तो यहां पर हम जो बात कर रहे हो कौन सा तरीका का रहा है विजड के जरीए तो यहां पर आपके पास हम क्या कर सकते हैं असानी से आप अपना कोई भी अपना हो तो उसे आप त्यार कर सकते हैं तो यहां पर पहला तरीका का जो है आपका विजड के जरीए हम क्या कर सकते हैं तो विजट क्या होता है हमने कहा कि महरलावार तरीका कार होता है जिसके अंदर हम चंद एक मराहिल से गुजरके एक काम को असानी और तेजी से सरअन्जाम दे सकते हैं तो विजट के शरीये बनाना गौट लिए आपका कर सकते हैं बना सकते हैं है अगर आपने बनाना हो तो फिर हम पौन कौन से गुजड़ेंगे कौन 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 से काम होंगे कौन कौन से स्टेप सबस्के हम एक अब बना सकते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे Microsoft Access Program को चलाएंगे और मैं डेटाबस की लिस्ट में से हम क्या करेंगे आप टेबल्स पर क्लिक करेंगे आपके पास कोई भी आपके पास Microsoft Access सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर आपने पहले ही आपने टेबल बनाने का तरीका कार देखा हुआ है यहां पर हमने टेबल बनाना हो तो यहां पर हमने पास क्या है यहां पर हमरे पास जब भी हमने Microsoft Access को को खोलते हैं तो हमारे पास क्या है अक्सस डायल बाक्स नजर आता है तो यह हमारे पास अक्सस डायल बाक्स है उस अक्सस डायल बाक्स के अंदर हम क्या कर सकते हैं अपनी मरजी से एक database DB1 के नाम से बन गया है अब हमने क्या करना है इसमें table बनाने के यहां पर तीनों तरीका कार नजर आ रहे होंगे design view के जरीए visit के जरीए और हमारे पास क्या है hunting data के जरीए यहां पर हमारे पास पहला जो तरीका कार है वो क्या आपके पास है tables अगर हमने बना ãतो हम क्या कर सकते है वेजिट के जरीए हम पहले क्या करना है व्जीट के इओपर double click है अब हमारे पास क्या है आया यहां से हमने क्या करना है आप के पास अलाइदा से एक आप calculating कर सकते रहां connect अदर बिजनेस के आप नियापस नियुकिंदे पर सबस्दों आपके पास इंपलाइज है यह फर्ज किया करना चाहरें स्टूड का टेबल बनाना चाहरें तो हमने बिजनस कैटेगी के अंदर टेबल जो है आपने सैंपल जो नमुने का टेबल है वो कौन सा इंदखा फिया है स्टूडं यहां पर फिल्ड दखा रहा है कि कौन कुँन से सैंपल फील्ड जो आप इस्तमाल कर सकते हैं तो यहां पर हमारे पास वर्सक्या हमें student की ID चाहिए student का first name चाहिए हमने शामल कर लिए last name हम अलाइदा से नहीं करते parents name या father name जो होता है उसका address जो है वो हमें कि हम मेजर्स के लिए यहां पर इमेल आड़ी भी हमने ले लिया उसके लावा आपके पास क्या है स्टूडेंट नंबर यहां उसके बारे में कोई आपने लिखने हो तो वह हम लिख सकते हैं तो यहां पर हम क्या करना चाहिए अगर इन में से किसी फिल्ड को रिनेम करना चाह होगा एट लिहां से टेक्स अप्सपक्स जाहिर होगा और हम क्या करेंगा उसका नाम्नाम तब्दिल कर देंग तो यहां पर हमने क्या करना उसको नाम TutORD करणा है और इसanız नम कर दिया घरना चाहिए तो पिरनस्मियम भड़ना चाहिए पर चृत्र नम नम लिंगने चाहिए है उसे करा होमें अगर और क्यों चाहिए ecosystems स्टूडेंस हम रखना चाहे हैं यहां पीज आपने टेपल का नाम रखना चाहते हैं यहां पर आपने डाने आप्थ के की आप यसके लिए के आप सना चाहते हैं यह नहीं बनाना चाहते हैं तो हम इसके मतलब क्या होगा आपके पास जी अगर हम primary key set कर देंगे इसके लिए तो इसका मतलब है कि वो जो मुझसर फील्ड है उन में से primary key जिसको मुझसर समझेगा उसको primary key बना देगा अगर उसमें से अगर उसे कोई भी मुझसर फील्ड हमें नहीं नजर आ रही वो हम चाहरे हैं कि नहीं जी मैं खुद primary key set करना चाहरा हूँ तो हमारे पास दूसरी option है कि नहीं मैं खुद primary key set कर लूँगा तो यहां से हम क्या करेंगे प्रैमरी key option का ताइन करेंगे हम दोनों क के बारे में पूछता है कि आप किया करना चाहा रहे हैं आप डेबल के design को अगर modify करना चाह रहे हैं किसी फील्ड की जडरूरत है यहां कि शीधी प्रापटे जबढ़ारा की चेंज करने के ज़रूरत है तो यहां से हम क्या कर सकते हैं इसको इंतकाब करेंगे अगर दाखल तो वो क्या करेगा आप करें लिए एक वायम बना देगा जिसह तरहीं हम क्या कर सकेंगे लिए ना कर सकेंगे यहांuba हैं यहांपे आपे आ गया और इसका डिजाइन लिए चैरी है तो इसके अंदर हम क्या कर सकतेैं अपनी मरजी से कोई भी चीज आड़ करनी है तो वह हidée कर सकते हैं मसलना उसके क्लास नहीं तो यहां पर हमारे पास क्लास जो वह यह, टैक्स किस्त हम क्या होती था इसका सेश्टन के था कि यहां पर हमने क्या किया सेशन शामल कर लिए वटा इस तरीके से अगर कोई फिल्ड दुगारा चाहिए होगी वहां पर डिजाइन के अंदर शामल है कर सकते हैं तो अगर हम डिजाइन व्यू की आप्शन को मुंतखिब करेंगा तो क्या करेंगा डिजाइन में ओपन है कर करेंगा लेकिन अगर हम क्या करते हैं दुबारा से वहीं पर चलते हैं एक और टेबल वहीं पर स्टूडेंट के टेबल को मुंतखिब कर लें करते हैं तो यहां पर आपके पास क्या है स्टूडेंट का टेबल आ गया इसके अंदर से हम सारी शामल कर लेते हैं तो यहां पर इसके जरी सारी फीड शामल भी की जा सकती है अगर किसी को आपने खतम करना तो वा को खतम भी की जा सकती है हम वह दूसरी options को देखना चाहरे हैं यहां पे आपके पास आप कहते हैं किने जी मैं फूद primary key set करूं गा तो फिर क्या होता यहां पे आपके पी पिछली किस फील्ट को डैंटी बनाना चाहरे हैं कि अपने मर्जी से क्या ख़ते हैं उस फील्ट का कर लेते हैं तो यहां पर उसके भारे मैं आपको देता है कि वृत ताइब आफ डाटा वान्ट तो कंटेन के अंदर कैसा डाटा हो नाचाहिए कि आया के आपके बास तो यहां पर आप आप नंबर एक एंटर करना चाहा रहे हैं जब आप रेकार्ड एंटर करें तो उस वक्त वहां पर आप नंबर भी दाखर कर सके और लेटर वगाराब भी दाखर कर सकें हमारे पास आपके पास किया है कि हम कहते हैं कि आपने क्या करना है और वह यहां किसदें है फर्लिम्भर है वह לנेखे तो आपका किस किसम क्या है है परिसकी आ किवान पर इसके ऊपराइड के लिए इसके हमने क्लश और लीए तो यहां पैंपर हमारे बास लिटरल यहां पराथ प्सक्राय के उप्र मिला यह है तो हम क्या करेंगे है इसके लिए नीचे वाली इस option का इंतखाब करेंगे यह जु नीचे हमें दी गई ए यहां पर हमकिया कर सकते हैं इस option कर सकते हैं अगर हमारे पास रूल नबर सिरफ और सिरफ नंबर होता हमने 12 लिखा हुता तो फिर हम क्या करते हैं यह द्रिमियान वाली option का चाले हैं नंबर और लैटर नंबर हो यह पर बने कि आपने तो किसके का नहीं चाहने आप ऑपन करने चाहा रहे हैं है है तो तेबल आतरा ड़ेटा ड़ेक्टर इन हम नीचे वाली आप्षिन को मुंतखिब करते हैं यहां पर हम क्या करते हैं अगर हम यहां पर इसको मुंतखिब करेंगे तो क्या होगा हमें डाटा शीट वियू के अंदर टेबल नजर आएगा और उसमें हम कर सकते हैं हम बनाता है या नहीं बनाता है नीचे वाले आपकिन क्या है यहापके पास क्या है फार्म बनाते हम क्या कहते हैं कि निश करते हैं अब आपके वो जो फीर सी वो सारी यहां पर नजर आ रही है क्या है हम क्या कहते हैं स्टार तो यहां पर आपके पास लास्ट नेम क्या है आम तरफ बास जगह पर आपके पास जो हैं वो तीन हिस्सों के लिए आजाता है तो उसके लिए से जो सैक्ट है वहां पर लिखी जाती है यहां पर हम परन ने वहांने लिग लिए तो यहां पर हमने पास क्या है सिटी कौन सा है आने वाल है स्टेट प्रोवेंस कौन सी है पंजाब है तो यहां पर जो भी हो वो डाटा आप क्या करेंगे वहां पर दाखल कर देंगे तो यहां पर पास पूर नमियर यो भी है वह अब दाफिल गून ने फिए्ट के सब्सक्राइब जो भी है आपके पास तो अब यहां पर जो भी आपने फिम अपने ली होगी तो सब्सक्राइब की फैसे तो किस क्वालस का है हम कहते हैं के ms cs का है तो यहां पे नोस है वो कबासे सब्सक्ते है कि क्वालिटी के बारे में काम करह Jug छो भी हमारे पासस पास और ऱ पार्मीशन हो तो तो जिंटर करेंगे झ look क्या होगा ix कुष्म क्लिक करेंगे डिटक रिंग यद तरीher तो इसले रिकार्ड के उपर आजेगा तो इस तरीके से अगर हम फार्म की ऑप्शन को मुन्तिक बढ़ते हैं तो क्या होता है आपके लिहास से वो क्या करता है हमें फार्म दखा देता है वो कहता है कि आपने टेबल को लिहासे जो फार्म बनाया है तो सेव करना चाहरे हैं य तो आप नो करेंगे तो फिर वो हम मजूद नहीं होगा दोबारा इस्तमाल नहीं कर सकेंगे तो इस तरीके से हैं तो हम देखते हैं कि विजट के जरी हम लिखेंगे कैसे पीपर में हमारे पास हैं तो सबसे पहले हमने क्या कि है जिसमें हम एक निया टेबल बनाना चाहरए है अगला क्ढ़ाम क्या है कि वबचेट पास भॉजस में धूर बहुत सारे होते हैं तो वहां से हम कौन सा पॉक्जाप बनाना चाहर हैं हम टेबल बनना चाहरे हैं तो हमने क्या क्या आप यह पास प्बज्द शसन心 अधरा तो इसमें से हमने table पर click किया तो ऎब हमारे पास table बनाने के मुशलिब पॉइघ कार नादर आंगे, तो इसमें से हम table हमारा जो जडरूरत है वो कौन सी है हम जो तरीका कार है во विजट के जरी बनाने चाहरे हैं, तो हम कौन सी option का नदखाब करें खया रहेंगे? अब्जेक्ट की लिस्ट में से टेबल पर क्लिक करें यानि पहला पॉइंट हमारे पास क्या हो गया तेबलिखके。 अब्जेक्ट की लिस्ट में हमने हमने क्लिक कर दिया है? यहां से इसके उपर क्लिक कर दिया? tables के आपर यहां पर हमने क्या कि था अच butt का नुंद करेंगे हैं तो यहां पर हम भ оруж की आप्षिन पर कलिक करते हैं तो मार्ला वार का तो विजब चल पढ़ेंगा नम्बर तीन हम Tail क्या करेंगे देट वीजड चल पढ़ेगा अब जब विजड चलेगा यहां पे हम क्या कर सकते हैं अपने मर्ज़े से इस में से विजट चल पड़ा तो अब विजट की जो पहली स्क्रीन होगी उसके अंदर क्या होगा वो हम देखते हैं जब भी विजट चला तो आपके पास क्या होगा आप से पूछा जाता है पाप Yo टेबल सारे वी हुष पहली क Celebr伊d के अंदर आप से क्या मैं पूछा जाएगा यह पूछा जाएगा यहां कि इस किसम का टेबल साफल मनाना चाहर रहें यह था हमें क्या है थो यहां पिर आपस क्या है आप मरजी शे उपाइप करेंगे षार करेंगे तत्य Richard के तख़ाब करेंगे तो नीचे हमने क्या नज़र आएंगे सेंबल टेबल नज़र आएंगा इजा हैंगे हमें अब परसनलल का इंटखाब टेबल की का इंटखाब करेंगे और इसके बास क्या करेंगे आपको नमूने के टेबल नजर आएंगे तो विसरड की पहली ज़ो Сп2 है उसमें हम क्या करेंगए टेबल की का क्या सी यह दो हैं एक बिजनस और दूसरी परसनल उसमें आप कै Pause क्या हूं गैं दो पिर उर्दों में लिखने हैं तो फिर हम क्या के कहेंगे नुमूने के टेबल जाहिर होंगे अब आप मतलूप कैकल का आपके पास जो भी टेबल की लिस्ट नजर आईएए उसमें से आफ जो टेबल बना था मसल्वा हमने अब भी student का बना ना तो हमने क्या किया जो sample table की लिस्ट में से student का नंतखाव किया था अगर हम implies का बनाना चाहें तो फिर हम किसका अन्तखाब करेंगे Impl inverter समय क्षाना यह भाहत यहां किया है ज irmumuna यहां से हम क्या करना चाहरा हैं जो भी आप दिन इतंव those crime करते हैं तो तो वहां पर अपर अभ़ास किया हो अभी अपास और यहां पर आपने क्या करना है जो भी आपने नमूने की sample fields आपको नज़र आगी तो नमूने की field में से जो भी आप वहां पर आड़ करना चाहें तो वह आपके नज़र आएंगे तो यहां पर आपके बास दो बटन्स हैं जिनके जरी हम वहां पर जो भी आपके पास फील्ड्स हैं वह एड़ कर सकते हैं अगर एक फील्ड को हैं हम इसे लिखेंगे कैसे तो उसके लिए हासे हम क्या करते हैं जो भी हमारे पास कैटेगरी होगी उसमें से हम क्या करेंगे कोई भी टेबल मुन्तखिब कर लेंगे जो भी हमें इंप्लाइस का प्रोड़क्ट का बनाना है प्रोड़क्ट जो आपको कहा गया हो तो उसकी की फीलड की फाहिर हो जैंगी उसमेंसे हम क्या करेंगा जो भी मुटलब्गा प्याहरत हैं सारी मंतफिटश्ट करन Bierland हैं सब को मुटलब्ग कर Obviously कम को इन तो आप क्या कर सकते है अपनी मरजी से प्राइए कमηνig कर सकते हैं अब हम पदके तसके बाूंद जो भी टेन नएट इफल के अंदर आपके पास है हम क्या कर सकते हैं को और यह बटन के बटन होगा बाइब क्या करें गया का नाम क्या थेड़ तबीज़ हो जाएगा उसके बाद आप क्या करेंगे आपने फिर ज् ABOUT में से पूछा था आपके पास जो भी है टेबल का आप ये विड़र नाम य apple को मतलाम लिखेंगे और उसके बाद क्या करेंगे आपके पास प्रैमरीड की की option का अंतखाब करेंगे और जैसे आप प्रामरिकी का अंतखाब करेंगे तो उसके बाद आपने अगला काम क्या करना है फिनिश पर क्लिक करना है आपने टेबल को सौरी आपने क्या करना है टेबल को open करने की option का इंतखाब करेंगे और उसके बाद फिनिश पर क्लिक करेंग आपके कोई भी स्वाल हों तो आप क्या कर सकते हैं पूछ सकते हैं तो आपने क्या करना है इसी टॉपिक को तियार करना है और इसके बारे में जो भी स्वाल जवाब हों वो आप बेच सकते हैं तो सब लोग अपना ख्यार कियेगा बहुत सारी दुआएं तवाम दोगों के ल नाजरो वाट्साइप ग्रूप के अंदर वीडियो देखके आपने अपने कोश्चन भी भी सकते हैं यूट्यूब चैनल के ओपर भी आप अपने कुश्चन भी सकते हैं तो आप कोशिश करेंगे कि जितने भी कुश्चन हैं वह आपके जो आप दिया जा सकें लेकिन बेहतर करेंगे ताके जोम एक बहुतर प्लेट फॉर्म है जिसके जरी हम इंटरेक्ट कर सकते हैं अगर नहीं हैं तो फिर आप यूट्यूब को भी इस्तवाल कर सकते हैं बाकी चीजें भी आपके लिए मुझसर हैं तो हम हर सूरत में आपको एजुकिशन प्रवाइड करने की